Hello everyone, welcome back to my channel, I am Pooja और आज हम Static GK का एक और important topic discuss करेंगे Sports associated सभी cups and trophies को हम यहाँ पर देखेंगे with lots of PYQs तो हमारा topic of discussion है important sports cups and trophies with PYQs और यहाँ पर वीडियो के end में question of the day भी है जिसका answer आप मुझे comment section में दे सकते हैं आपके आने वाले हर एक one day exam In fact, आपका जो banking exam होता है और banking exam में भी Static GK पूछा जाता है और वहाँ पर आपको sports associated terms and cups देखने को मिलते हैं तो इन सभी topics को आज हमें यहाँ पर discuss करना है तो वीडियो को end तक देखेंगे और end में question of the day है जिसका answer आप comment section में देगे So start करते हैं with first question और सभी लोग कोशिश कीचेगा answer करने की ठीक है, पहला question है Which sport is the Aga Khan Cup associated with? Aga Khan Cup का relation किस game से आपको देखने को मिलेगा? कई बार यह question repeat हुआ है Aga Khan Cup का relation आपको देखने को मिलेगा? कहां से? हौकी से कहां से मिल जाएगा? हौकी से देखने को मिल जाएगा ठीक है? अब जैसे कि husband जो होते हैं उनको आप सुनते हैं Swami बोलते है, right? sometime उन्हें Swami बोला जाता है तो अब कोई wife है वो अपने घर आई है और बोल रही है Swami की कहां पर है? घर की कहां पर है? तो स्वामी और की से आप यहां पर एक और कप याद रख सकते हैं? रंगा स्वामी कप रंगा स्वामी कप का association भी आपको हौकी से देखने को मिल जाएगा clear हो गया? तो यहां पर correct answer क्या है? आपका हौकी अब यहां पर अकसर एक confusion हो जाता है क्या? अब इस image को अच्छे से देखिए यहां से हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं हम सभी को पता है कि आगा खान पैलेस कहां पर है? पूने में है चीक है अब आगा खान पैलेस में यह जो बेगम है बेगम कर रही है ध्यान बेगम क्या कर रही है? ध्यान कर रहे हैं और उनसे मिलने आते हैं सुल्टान और यह सुल्टान कहा के हैं यह सुल्टान है सिंदिया के तो यहाँ पर बेगम कहती है अभी मैं ध्यान कर रहे हूँ आप वेट करो बाद में हम होकी खेलेंगे clear हुआ यह कहानी समझ में आई आगाखान पहले से उसमें बेगम ध्यान कर रही है बेगम से मिलने आते हैं सिंधिया के सुल्तान और उनको खेलना है होकी तो बेगम कहती है मैं ध्यान कर रही हूँ थोड़ा सा वेट करो यह सभी cups associated है होकी से ठीक है देख लेते हैं कौन-कौन से कप है सबसे पहला है आगा खान कप ठीक आगाखान कप कर आद आती है बेगम रसूल ट्रोफी बेगम रसूल ट्रोफी पिर आता है ध्यानचंदर ट्रॉफी फिर सुल्तान अजलन-शाह कप आपको देखने को मिल जायेगा and weight से आप याद रखेंगे weightan cup ये सभी के सभी associated है आपके होकी से I think आपको यह image थोड़ी बहुत याद होगी तो यह सभी cups आपको exam में मिल जाएंगे और आप solve कर लेंगे ठीक है तो एक और question जो already exam में पूछा गया है आप PYQs देखोगे तब आपको यह questions देखने को मिल जाएंगे जैसे कि सुल्तान अजलन شाह कप का relation किस game से है तो अभी हमने देखा कि सुल्तान अजलन शाह कप का relation आपको देखने को मिल जाएगा hockey से यह annual tournament है जो कि hockey से associated है जिसका venue fixes होता है हर साल यह जो सुल्तान अजलन शाह कप है यह पर होता है, Malaysia में होता है, since 1983, पहला एडिशन 1983 में हुआ था, ठीक है इतने चीज़ें, अब यहां पे अगर हम फील्ड हौकी की बारे में बात करते हैं, तो हौकी की जो हिस्ट्री है वो काफी पुरानी है, हौकी की जो शुरुआत है ओलंपिक गेम में, वो 1908 में होती है, मैं सुल्तान अजलन चाहकप recently conclude हुआ है, मलेशिया आपका fixed venue है, कौन सा एडिशन था यह, 30 एडिशन था, किसके बीच में हुआ, तो जापान और पाकिस्तान के बीच में हुआ, और जापान ने defeat किया है पाकिस्तान को, and 30 एडिशन सुल्तान अजलन चाहकप का जीत लिया है, इसमें 2024 में 6 टीम्स ने participate किया था, 6 टीम्स ने participate किया था, जापान, पाकिस्तान, कैनेडा, साउथ कोरिया, न्यूजलेंट, एंडा, मलेशिया, इंडिया भी अकसर सुल्तान अजलन चाहकप ट्रॉफी में participate करता है, अभी तक इंडिया ने 5 बार इस ट्रॉफी को जीता है, 1985, 1991, 1995, 2009 and 2010, सबसे सक्सेस्फुल टीम आपको ऑस्ट्रेलिया के टीम देखने को मिलेगी, ऑस्ट्रेलिया के टीम ने 10 बार इस ट्रॉफी को लिफ्ट किया है, 10 टाइम्स, डन, चलिए, नेक्स्ट कॉश्चन है, अब इंडिया में फर्स्ट क्लास क्रिकेट चैंपियनशिप कौन सी है, संतोष ट्रॉफी, थॉमस कप, दूरंड कप या रंजी ट्रॉफी, तो हमको पता है, कि रंजी ट्रॉफी का एस्सोशेशन आपको देखने को मिलेगा, किस से, क्रिकेट से, तो सही आंसर क्या हो जाता है, बाइदा PCCI, मतलब Board of Control for Cricket in India, और इस चैंपियनशिप की शुरुआत कभ हुई थी, 1934, 35 मेस की शुरुआत हुई थी, अब जैसे कि संतोष ट्रॉफी, तो संतोष ट्रॉफी, फुटबॉल से है, फुटबॉल को खेल के हमें संतोष मिल रहा है, ठीक है, थॉमस तो थॉमस कप Associated आपको मिल जाएगा किस से? बैडमिंटन से, थॉमस कप Associated है बैडमिंटन से, वैसे ही Uber Cup भी Associated है आपका बैडमिंटन से, नेक्स आता है Durand Cup and recently 133 नमबर का addition Durand Cup का conclude हुआ है, ठीक है, और North East की जो फुटबॉल क्लब है, उसने इस Durand Cup को जीतने का काम किया ह जो कि जोन इबराहिम की टीम है, तो Durand Cup का Association भी आपको फुटबॉल से देखने को मिल जाएगा, डन, चलिए, नेक्स आप देख सकते हैं कि रंजी Trophy 2024, तो यहाँ पे रंजी Trophy का जो फाइनल है, वो मुंबई और विधर्व के बीच में हुआ था और मुंबई की टीम ने प्रंजी Trophy को जीत लिया है, यह आपका 2024 के Current Affairs का डेटा है, आप इसको भी आद रखेंगे, नेक्स्ट है, the Nehru Trophy Competition near Alpooja, held on the second Saturday of August every year, is the most competitive and popular of the which category, तो Nehru Trophy हर साल organized की जाती है, केरला के Alpooja में, इसका relation किस से है, तो आप लोगों ने सुना होगा एक वोट रेस के बारे म तो यह आपकी बोट रेस आपको देखने को मिलेगी, option number 3 is the right answer, 1952 में इसकी शुरुआत की गई थी, done, चले, further हम कुछ questions को देखेंगे, उसके पहले छोटी सी update है, हमारे जो famous घराना है, घराने के अलावा, जो हमारे musical instruments और उनके जो भी exponent है, उस पे मैंने वीडियो बनाया ह हुआ है, आप प्ले लिस्ट में जाके देख लीजेगा, और मेरा ऐसा मानना है, मानना क्या है, आप अगर पिछले 5 क्या 10 सालों के question paper को भी उठा के देखेंगे, especially SST और railway के, तो आपको इस particular topic से हर एक सेट में question ज़रूर मिलेगा, पूछा जाता है कि संतूर, सारंगी, आप इसकी PDF और यह टेस्ट है, यह दोनों आप देख सकते हैं कहां से, application से, पूजा जैन Classes application को सर्च कर लेना, प्ले स्टोर पे जाके, और आप application को डाउनलोड करके, यह सारी जो facilities हैं, इनको अवेल कर सकते हो, simple, चेक है, चलिए, next है, Walker Cup is associated with which sport, Walker Cup का संबंध किस गेम से है So, उफ, उफ मैं ठग गई, कैसे ठग गई, how, कैसे ठग गई, मैं actually ride कर रहे थी, और ride करते-करते, उसके बाद मझे walk भी करना पड़ा, तो ride की मैंने, फिर walk भी की, जिसके कारण में काफी ठग गई, उफ मैं ठग गई, तो golf, आप देखो, golf के last में आप इस तरीके से बोलते उफ, उफ, आप याद रखेंगे, और rider cup हो गया, walker cup हो गया, ये दोनों associated हो जाते हैं, गोल्फ से, ठीके, मैं ride कर रही थी, उसके बाद मैंने walk भी किया, जिसके कारण में काफी ठग गई, उफ मैं ठग गई, ओके, option number 4 is the right answer, टान इतनी चीज़े, अब यहाँ पे हम थोड walker cup and rider cup, ठीक है, walker cup and rider cup का association किस से है, गॉल्फ से है, ठीक, फिर आप याद करेंगे यहाँ पे tennis, तो tennis का association आप देखेंगे, debis cup, debis, tennis, थोड़ा सा similarity रखता है, तो debis cup associated है with tennis, और ये question already SSC ने कुछ समय पहले ही, शायद CPO के exam में पूछा था, ठीक है, Billy Jean King cup, ये भी tennis से associated है लेकिन ये women's के लिए है, जबकि आपका जो debis cup है, वो men's के लिए है, ये दोनों आपको tennis से मिलेंगे, debis and Billy Jean King cup, ठीक है, चलिए, badminton, तो सुधीर मन cup का relation आपको badminton से मिल जाएगा, फिर आप देखेंगे American cup, तो American cup आपको देखने को मिलेगा racing से, next है, colombo cup, तो colombo cup आप football से associated है, और इस cup में पार्टिसिपेट करता है, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका and Myanmar, done, तो आप screenshot लेना चाहो तो ले सकते हो, धरवाइस PDF class over होने के बाद application पे अविलेबल होगी, आप आप दाउनलोड कर सकते हो, next है, recently मैंने आपको कहा था, उफ, मैं थख गई, तो मुझसे पूछा गया, how, कैसे थख गई, how, कैसे थख गई, तो मैंने कहा कि मैं ride कर रही थी, और ride करने के बाद मुझे walk भी करना पड़ा, इसलिए मैं थख गई, तो rider cup, walker cup, और उसके अलावा आपका, जो इशेन होवर cup है इन सब का relation आपको golf से देखने को मिल जाएगा, तो option number 4 is the right answer, clear है, चलो, फिर से revision करेंगे, बार बार पड़ेंगे, तो चीज़ें याद हो जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, अब hockey, तो मैंने बताया था की, सौमी, घर की की कहाँ पर है, तो सौमी मतलब hockey, और यहाँ रंगा सौमी कप, ठीक है, यह तो आपको याद है, नहरो ट्रॉफी हमने देख लिया है, वोट से associated है, चलिए, अब यहाँ पर बात करेंगे, बैड्मिंटन, तो बैड्मिंटन से associated दो important कप है, एक है थॉमस कप और दूसरा है उबर कप, थॉमस कप जो है वो men's के लिए होत ठीक है, थॉमस और उबर, यह दोनों कप associated है बैड्मिंटन से, ठीक है, याद रखेंगे, नेक्स आता है बास्केट बाल, तो बास्केट बाल आपको यहाँ पर मिलेगा, बिलियम जॉन्स कप, बिलियम जॉन्स कप का association आपको मिलेगा बास्केट बाल से, प्रुदेंशियल आपको पोलो से देखने को मिल जाएगा, ओके, तो आप ऐसा ही याद रख सकते हो कि पोलो, युएस पोलो एक ब्रेंड है, और जारा जो है, जारा, जारा भी एक ब्रेंड है, तो आप जारा और पोलो को associate कर सकते हो एक तरीके से, बाकि डारेक्टली भी आप याद रख सकत करने को मिल जाएगी, ना बात करते हैं हम यहाँ पे हौकी, सो हौकी से हमने कई सारे cups recently देख लिये हैं, और कुछ और cups को आप add-on कर सकते हो, जैसे कि Guru Nanak Dev gold cup and Maharaja Ranjit Singh gold cup, इन दोनों cups का association भी हौकी से है, फिर football, तो फुटबॉल से आपको यहाँ पे rover cups देखने को मिलेगा, rover cup, ठीक है, football से associated है, done, चलिए, next, which among the following cup or trophy is awarded for women in the sport of badminton, तो अभी हमने देखा badminton से associated दो important cup, thomas and uber, thomas cup men's के लिए होता है, और uber cup females के लिए होता है, तो यहाँ पे सही answer क्या हो जाएगा, option number three, ठीक है, तो badminton को एक बार repeat करेंगे, revise करेंगे, thomas cup और uber cup तो आपको याद हो चुके होंगे, इसके अलावा एक और important है, चड़ा cup, ठीक है, कोई एक badminton player है, वो चड़ा पहन के खेल रहा है, इस तरीके से आप एक image बना सकते है, अगरवाल जी है, चड़ा पहन के badminton खेल रहा है, किस के साथ, हरी के साथ, अब यहाँ पर, यह current of first देखेंगे, दो हजार चॉबीस की जो thomas cup और uber cup conclude हुए है, कहां पर हुए है, आंसर हो जाएगा, चैंग दू में, ठीक है, अब चाहे वो uber cup हो या फिर thomas cup हो, दोनों ही cup को किस ने जीता है, चाइना ने, और चाइना सबसे जादा successful team आपको किसको डिफीट किया है, आंसर हो जाएगा, इंडोनेशिया को, चाइना ने डिफीट किया इंडोनेशिया को, और thomas cup का टाइटल 11 टाइम जीता है, वहीं चाइना की जो विमिल्स टीम है, उन्होंने भी इंडोनेशिया को डिफीट किया, और uber cup का टाइटल 16 टाइम अपन 1956-57 में खेला गया था जिसमें USA के टीम जीती थी क्या इंडिया कभी जीता है आप 2022 का अगर थॉमस कब देखेंगे तो इंडिया के टीम ने थॉमस कब को जीता था बैंककॉक थाइलेंड में in 2022 यह थॉमस कब एन ऊवर कब है यह दो साल में कंड़क्ट किये जाते हैं हर दो सा easy question है रंगा-सौमी कप का relation किस से है तो अभी मैंने आपको काफी बार याद करा दिया है चीज़ें आपको याद हो रही होंगी सौमी की कहा है तो होकी से associated आपको रंगा-सौमी कप देखने को मिल जाएगो option number 3 चलिए already हम बार-बार revise इसलिए कर रहा है जिससे चीज़ें याद हो जाएं तो होकी से related हमें देखा था आगा-खा कप ध्यान चनल ट्रॉफी सुल्तान अजलन शाह कप इंद्रा गांधी गोल्ड कप और रंगा-सौमी कप ओके ना बात करके हैं किर्केट से तो किर्केट से रंजी ट्रॉफी मिल जाएगी इरानी ट्रॉफी रंजी ट्रॉफी इरानी ट्रॉफी दिलीब ट्रॉफी द्योधर ट्रॉफी और सीके नाइजी ट्रॉफी यह सभी किर्केट से associated है और इनके नाम कोई ट्रिक की ज़रुवत नहीं आपने कई बार सुने है करे इंट फिर्स में BC Roy Trophy and Bardoloui Trophy. ये सब ही आपको football से associated देखने को मिल जाएंगे. चीक है? Next. With which sport is the Begum Hajrat Mahal Cup associated? अब वहाँ पे जो Begum थी, वो रसूल Begum थी. जो की होकी खेल रहे हैं जी सुल्तान के साथ. लेकिन यहाँ पर लखनो वाली Begum है ये, Begum Hajrat Mahal. इनका relation किस cup से है, मतलब किस game से है, Begum Hajrat Mahal Cup का relation, आपको देखने को मिल जाएगा किस से? football से. ठीक है, Begum Hajrat Mahal क्या खेल रहे हैं? football खेल रहे हैं, तो इनका relation football से आपको देखने को मिल जाएगा. अब यहाँ पर अगेन, Rugby Cup, सोरी, Rugby जो sport है, तो Rugby का association इन कप से है, कौन-कौन से हैं? Wave, Illis Cup, Derby Cup, यह question कई बार पूछा गया है, यह वाला important है, Derby Cup. फिर आपका Quilter Cup, Gordon Hunter और Memorial Trophy, यह सभी Rugby से associated हैं. किरकेट अल्रेडी हमने discuss किया है, Assis Cup, CK Nightly Trophy, दियोधर Trophy, दिलीप Trophy, विजय हजारे Trophy, इरानी कप, रंजी Trophy और आपका Wisden Trophy. यह सभी किरकेट से associated आपको देखने को मिल जाएंगे. ठीक है? Next है, Gillit Cup या फिर Gillit Cup, किस से associated है? तो देखो, एक image दिखाती हूँ मैं, यह लो. अभी याद रह जाएगा कि किरकेट से है? ठीक है, याद रह जाएगा कि किरकेट से है? Easy है ना? चलो, ठीक है. Next है, Between which countries is Assis Trophy played? Assis Trophy का relation किरकेट से है, अभी हमने देखा. किन दो countries की टीम के बीच में यह tournament होता है? तो answer हो जाएगा England और Australia. Option number D is the right answer. Option number D. F.I.B.A. जैसे कि FIFA, FIFA associated है आपके football से, वैसे ही FIFA आपका basketball से associated देखने को मिल जाएगा. International Basketball Federation, basketball की governing body आपको देखने को मिलेगी. विजय हजारे Trophy, तो विजय हजारे Trophy का relation किरकेट से है, इसमें भी कोई trick की ज़रुवत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि कई बार हम इसको news में सुनते रहते हैं, option C. Next है, which is the national sport of Canada? Canada का national sport क्या है? मैं आपको यहाँ पे clear कर दो कि इंडिया का कोई भी national sport नहीं है. होकी में जीते हैं, Olympics में, लेकिन अभी तक Ministry of Sports ने होकी को as a national game recognize नहीं किया है. मतलब इंडिया का कोई भी national sport नहीं है, इस बात को याद रखना, and Canada का ice hockey देखने को मिल जाएगा, option number A. चीक है, यह question आपको last year exam में देखने को मिला था, archery is the national sport of which country? तो archery किस country का national sport है? तो answer क्या हो जाएगा? भूटान का. Option B is the right answer. Extra, आप यहाँ पे information याद रख सकते हैं, USA का national sport जो है, वो baseball है, वही चाइना में table tennis खेला जाता है, आप देखो ना, tennis में आपका चाइना का contribution काफी जादा रहता है, तो चाइना table tennis जिसको यहाँ पे ping pong भी कहा जाता है, ओके? blank has cricket as its national sport, किस country का national sport cricket है? तो इंडिया का तो है नहीं, यह बात हमें पता है, छीक है, USA का भी हमने देख लिया baseball है, अब क्या बचा, जमाइका बचा और श्री लंका बचा, तो सही आंसर हो जाएगा जमाइका, option number B, अगर हम बात करें जापान के बारे में, तो जापान में sumo wrestling इनका national sport है, तो ही South Korea में आपको Thai commando देखने को मिलेगा, next, तर्की का national sport क्या है, तो तर्की हमेशा लडाई करता रहता है, न्यूज में बना रहता है, ठीक है, तो wrestling से इनका association है, option A is the right answer, Brazil, football से associated है, और Russia, Russia का जो national sport है, उसका नाम है Wendy, Wendy एक team sport है, जो कि similar to ice hockey आपको देखने को मिल जाएगा, और ice hockey जो national sport है, वो आपको Canada का देखने को मिलेगा, ठीक है, next, when was the commonwealth game started, commonwealth game के शुरुआत कब हुई थी, तो आंसर हो जाएगा, 1930 में हुई थी, 1930 में हुई थी, ये important question इसलिए हो जाता है, क्योंकि आज morning के ही current affairs में, मैंने आपके साथ discussion किया था, कि Australia, 2026 की commonwealth game को host करने वाला था, लेकिन उन्होंने step down कर लिया, back off कर लिया, और यहाँ पर अब Scotland, upcoming job की commonwealth game से, उनको host करने वाला है, और 2022 के जो commonwealth games हुए थे, वो बर्मिंगम में हुए थे, ठीक है, next, यहाँ पर extra information अगेन है, New Zealand, तो New Zealand का जो national sport है, उसका नाम rugby है, ठीक है, पाकिस्तान में field hockey, hockey खेला जाता है, national sport है उनका, और नेपाल में है, volleyball, ठीक है, next, in which country commonwealth games were held in 2010, तो दो बार, दो बार Asia continent में commonwealth game हुए है, एक बार Malaysia में हुए है, एक बार दिल्ली में हुए है, और 2010 के जो commonwealth game हुए थे, वो दिल्ली में हुए थे, मतलब इंडिया में, in which year Asian games were started, Asian games के शुरुवात 1951, 1951 में की गई थी, next, which country had started football world cup, तो football world cup की शुरुवात किस ने की थी, उरुगवे ने, next, Olympic games were first started by which country, and in which year, तो हम सभी को पता है कि Olympic games की शुरुवात Greece से होती है, and 1896 में इनकी शुरुवात हुई थी, मतलब option number A is the right answer, next है, what is the golden slam, अब इसको हमने recently, जब पैरिस Olympics हम डिसकास कर रहे थे, तब मैंने आपको इस टम के बारे में बात की थी, कि कोई भी ऐसा tennis player, जो कि चारो के चारो grand slam, जो आपका US Open है, Wimbledon है, Australian Open and French Open है, इसके अलावा, Olympics में भी gold medal जीतता है, तो उसको जो title मिलता है, वो आपका golden slam कहलाता है, तो सही answer क्या हो जाएगा, grand slam plus Olympic gold, अब आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, कि पैरिस Olympics में, tennis tournament में, गोल्ड मैडल किसने जीता है, और वो जो player है, और जो प्लेयर है, उन्होंने चारो grand slam भी जीत रखे है, तो उन्हें आपने golden slam कहा है, चीक है, तो उनका नाम आप मझे कमेंट सेक्शन में बताने वाले हैं, इंडिया का oldest football club आपको मोहन बागान देखने को मिल जाएगा, option A is the right answer, next है, who revived the Olympic Games, Olympic Games को revive किसने किया था, तो आपको एक नाम देखने को मिलता है, Pierre de Kubertyn, option D is the right answer, ये founder है, international Olympic Committee के, इसलिए ने father of modern Olympic Games भी, कहा जाता है, next है, which game is associated with the Maddeka Cup, so Maddeka Cup का relation, किस sport से है, answer हो जाएगा आपका, यहाँ पर football, ठीक है, football से associated है, next है, which of the falling award is given, for excellence in sport coaching in India, तो हमारे जो coaches होते हैं, उनको कौन सा award दिया जाता है, तो दड़नाचार award दिया जाता है, जिसकी शुरुवात 1985 में हुई थी, option number B, अब यहाँ पर India, Men's Asia Cup 2024 को host करेगा, यह सही है, किस format में इसको host किया जाएगा, तो answer हो जाएगा आपका, T20 format में, option C is the right answer, next है, who is going to be the youngest chairman, in the history of ICC, तो ICC की हिस्ट्री में सबसे youngest chairman कौन बनने जा रहे हैं, answer हो जाएगा, जैशाह, और जैशाह किसको replace करेंगे, Greg Barclay को replace करने का काम करेंगे, जैशाह is the right answer, next है, which trophy is related to the best service sportsman, तो यहाँ पर best services sportsman को कौनसी trophy दी जाती, तो जस्वन्त सिंग trophy दी जाती है, option number C is the right answer, चीक है, यहाँ पर इरानी trophy तो आपको पता है, किर्केट से है, और यह होलकर trophy है, होलकर trophy bridge एक game होता है, जो कि कार्ट्स का एक game है, तो bridge से associated आपको देखने को मिलेगी, होलकर trophy, चीक है, चारों आपके grand slam होते हैं, फिर आपका यहाँ पर white man cup, फिर आपका thant cup, राजेन प्रसाद cup और devis cup आपको tennis से associate देखने को मिलेंगे, पोलों में जो आपको याद रखना है, वो इजारा cup याद रखना है, जो कई बार पूछा गया है, और आपका basketball से अगर देखेंगे, तो William Jones का प्याद रखेंगे आप, जो की important है, चीक है, इसके अलावा आप देखेंगे, Athletics से, आपको चार मिनार्ट trophy देखने को मिल जाएगी, Bridge, Bridge से holker trophy का association है, Bridge एक game है, जो की karts का game है, और Bridge से related आपको, रुया challenge gold trophy भी देखने को मिल जाएगी, Next आता है rowing, rowing से associated है, Ballington trophy, Rugby, Befs, Illis trophy, Billiards, Arthur Walker trophy, Boxing, MRF World Cup, Chess, Lynn Eric City trophy, and Horse Racing से है आपका, Barris Sport Cup, ये कुछ और additional terms है, बस मैंने आपको additional points दे दिये, अगर इनसे question आए, तो आप से बन जाए, अब आपकी homework की बारी है, ये आपका homework है, यहाँ पर, ये कुछ sports है, और इसके कुछ famous Indian players है, जिनके नाम आपको याद रखने है, कि इनका relation किस game से है, और कई बार पूछे गए नाम यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं, इसे कि भवाणी देवी अभी कुछ समय पहले ही एक्जाम में पूछा गया नाम है, बाकि साक्षी मलेक बजरंपुनिया, इन सब को तो पूछा जाता रहता ही है, आपको पता ही है, अमित पंगाल का नाम भी कई बार एक्जाम में पूछा गया है, तो आप इनको याद रखेंगे, आप चाहो तो स्क्रिंशॉट ले सकते हो, एंड इस इस यूर कॉश्टन आफ दे, इसका आंसर भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में देंगे, तो दो कॉश्टन मैंने आपसे पूछे हैं, इन दोनों कॉश्टन के आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में प्रवाइट कर सकते हैं, अगर वीडियो पसंद आया है, तब ही आप इसे लाइक कीजएगा, शेर कर सकते हैं अपने फेर्ण्स के साथ, और पहली बार आए हो, तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, तो टेक क्यार और बाबाई,